हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new blog. Diwali से नेक्स्ट डे का vlog है ये और अप्रॉक्स टेन थर्टी और इलेवन ओ क्लॉक के आसपास का टाइम हो रहा था और जस्ट मैं किचन में कुकिंग वगैरह अपनी फिनिश करके आई थी, बना बना के मैंने रख दिया था क्योंकि मनीष अपना नहा धो करके आ गए थे। जब वो नहाने के लिए जाते हैं तब मैं चपातियाँ सेक देती हूँ और सब्ज़ी वगैरह तो मैंने मॉर्निंग में ही बना दी थी। तो vlog आज मैंने थोड़ा सा let start करा था और यहाँ पे देखो बेटू अपना लाइनर दिखा रही है कि आपकी आई में भी लगा हुआ है एक साइड, मतलब मेरी तो दोनों आईज़ में था। मेरे को मेकअप वगैरह मैं लगाती हूँ ना तो जल्दी से मेरे फेस से निकलता नहीं है, लिपस्टिक भी नहीं निकलती और लाइनर वगैरह भी ज़्यादा जल्दी से निकलता नहीं है। इनफैक्ट काजल भी बहुत लॉन्ग स्टे करता है मेरी आईज़ में। तो बेटू की एक आई में लगा हुआ था लाइनर और दूसरी में हट गया था, तो वही वो बात कर रही थी कि मेरी एक आई में लगा है, आपकी तो दोनों आईज़ में लगा हुआ है। तो फिर उसके बाद यहाँ पे चली गई थी बेटू और उसके बाद यहाँ पे मनीष पूजा कर रहे थे और मंदिर को हमने इस तरह से डेकोरेट करा था। बहुत ज़्यादा कुछ कर नहीं पाई थी, जितना भी हो पाया था मनीष ने ही इनफैक्ट ये करा था। और यहाँ पे मनीष पूजा कर रहे थे, ये वो रेडी हो गए थे Diwali से नेक्स्ट डे। उनको लगा कि ऑफिस खुला हुआ है, उन्होंने पूछा नहीं, मतलब चेक भी नहीं करा और वो ऑफिस के लिए रेडी हो गए थे। बाद में जा कर के पता चला था कि आज ऑफिस बंद है, तो वो अपना थोड़ा घूम घाम करके फिर घर वापस आ गए थे। मैंने उनको बोला भी था कि फेस्टिवल चल रहे हैं आज तो पक्का से छुट्टी होगी, गोवर्धन होता है ना विश्वकर्मा डे, उस दिन छुट्टी होती है, हर ऑफिस बंद रहता है। बट उन्होंने बोला नहीं मेरा ऑफिस खुला है, तो वो रेडी होकर के चले गए थे। बाद में पता चला ऑफिस उनका बंद था। तो यहाँ पे आराम से शूज़ वूज़ पहन करके रेडी हो रहे थे और उसके बाद मनीष चले गए थे। और फिर यहाँ पे मैं अपने लिए फ्रूट्स वगैरह कट कर रही थी क्योंकि Diwali वाले दिन मेरी हो गई थी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब <laughs> तो उसकी वजह से अब बॉडी में ना बहुत ज़्यादा मेरे पॉल्यूशन हो गया था। जैसे क्रैकर्स वगैरह से बाहर पॉल्यूशन हो जाता है ना एयर, वैसे ही मैं भी ये बाहर का फूड खाती हूँ, जैसे स्वीट्स वगैरह मैंने बहुत ओवर खाई तो उससे ना मेरी बॉडी में भी बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो गया था। तो आज तो मेरे को था कि आज मेरे को ये सब क्लीन करना है। वैसे काफ़ी टाइम से मैं ये रेगुलर ठीक करने की ट्राई कर रही हूँ बट मेरे से हो नहीं पा रहा है। बार बार ये रहता ही है ना फेस्टिवल में कुछ ना कुछ आना जाना बहुत रहता है और घर में ये चीज़ें मतलब जो ख़राब चीज़ें होती हैं ना जो ऑलवेज़ आपको अट्रैक्ट करती हैं, ख़राब जैसे स्वीट्स हो गई, स्नैक्स हो गया, ये भरा पड़ा रहता है, तो उसकी वजह से ना हमारी हेल्थ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती है। तो मेरे को था आज मेरे को बहुत सारा फ्रूट्स अपने लिए कट करके खाना है, इसलिए मैंने एप्पल भी आज ना कट कर लिया था क्योंकि एप्पल कट करा होगा तो वो ख़राब ना हो, इसलिए मैं खा लूँगी। तो सारा फ्रूट्स मैंने यहाँ पे कट कर लिए थे। ऑरेंज था, गुआवा था, बनाना था और एप्पल था। तो मैंने कहा जितना मेरे से खाया जाएगा उतना खाऊंगी, बाकी छोड़ दूंगी या फिर मैं बेटू को किसी तरह खिला लूँगी। बट मेरे को था कि आज ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को खाना है, जितनी भी ज़्यादा मैंने गंद खाया, जितनी गंदी चीज़ें खाई ना, वो मेरे को सारी फ्लश ऑफ करनी है अपनी बॉडी से। क्योंकि कल जैसे ही मैं मतलब हम लक्ष्मी पूजा के लिए बैठे थे ना शाम के टाइम, मेरी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई थी, मतलब मेरे से ना पूजा के लिए भी पाँच मिनट बैठा नहीं जा रहा था, इतना ज़्यादा मतलब ऐसा था। मॉर्निंग से ही अपने कामों में मैं लगी हुई थी, जैसे कि मतलब डेकोरेशन हल्का फुल्का जो भी लाइटिंग वगैरह भी हमने लास्ट मोमेंट पे लगाई थी, मैंने vlog में भी शेयर करा था क्योंकि मनीष को बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा था और ये लड़ियाँ वगैरह लगाने का काम मेरे से होता नहीं है।
तो सारा काम जो था वो लास्ट मोमेंट पे ही होना था। उससे पहले फेस्टिवल्स, मैरिजेस, ससुराल से भी, मायके से भी, तो ये सब चल रहा था, उसकी वजह से सारा कुछ ना बहुत लेट हो गया था। तो जैसे ही मॉर्निंग में अपने कामों में मैं लगी रही, क्लीनिंग व्लीनिंग तो लास्ट मोमेंट तक चलती ही रहती है, मतलब पहले भी एंड में भी, अब Diwali के बाद भी सब क्लीनिंग का ही काम चलेगा। जैसे कि ये चीज़ों की डीप क्लीनिंग नहीं, बट और चीज़ों की क्लीनिंग व्लीनिंग, फिर स्टफ़ चेंज करना, विंटर क्लॉथ्स निकालना और वो सब पैक करके रहना, काम कभी भी मतलब ख़त्म होते नहीं है। तो मॉर्निंग से मैं अपने कामों में लगी रही और मॉर्निंग में हमारा जो ब्रंच वगैरह होता है वो भी थोड़ा सा लेट ही होता है। उसके बाद काफ़ी गैप हो गया मेरे को, कंटिन्यू मैं काम करती रही, फिर नहाना धोना, बेटों को नहलाना धुलाना, मतलब छोटा मोटा काम चलता ही गया। उसके बाद इवनिंग का टाइम आ गया था और मेरे को लगी थी एकदम तेज़ से भूख, क्योंकि मैं टी वगैरह भी नहीं लेती हूँ बीच में। तो जैसे होता है ना, टी के साथ हल्का फुल्का एक आधा बिस्किट भी ले लेते हैं तो कुछ ना कुछ स्टमक में हमारे जाता रहता है। तो मेरा बहुत गैप हो गया। उसके बाद मतलब पापा आए हुए थे और वो काजू कतली लेकर आए, मैंने एकदम से भर के जो काजू कतली खाई, उसके बाद जो मेरी हालत ख़राब हुई थी ना, मतलब मेरे से मनीष के मामा आए हुए थे तो मेरे से मतलब इतनी हालत मेरी ख़राब हो रही थी, मैं उनके लिए चाय बना रही थी ना, चाय भी बनाने मतलब जैसे जैसे मैंने करके बनाई और मैं जब तक वो बैठे रहे मैं कंट्रोल करके बैठी रही, मेडिसिन मैंने उसी टाइम ले ली थी। बट जैसे ही वो गए ना, उसके बाद मेरी जो हालत ख़राब हुई, मतलब एक बंद करके मैं बैठी थी कि <laughs> जैसे ही निकले ना वो घर से, मेरे को इतनी तेज़ वॉमिटिंग और मतलब पूजा भी मेरे से नहीं करी गई थी। तो इसलिए ये जो भी Diwali की स्वीट्स होती है ना, स्पेशली बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती हैं, तो इनको थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। बट घर पे होती हैं तो हम खा लेते हैं। मेरे साथ ऐसा होता है कि मैं सबको बोलती हूँ कि प्लीज़ मेरे को स्वीट्स वगैरह मत दो, मत, मतलब मेरे को नहीं चाहिए मेरे घर पे ये सब हो। इनफैक्ट मैं बिस्किट नमकीन ये सब भी घर पे रखना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि होता है तो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है, और अगर नहीं होगा तो फिर मैं मतलब कंट्रोल कर पाऊँगी। तो फिर यही हुआ मेरे साथ कि मैंने स्वीट्स बहुत ओवर खा ली थी, तो उसके बाद मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी। और उसके बाद फिर ये हल्की फुल्की जैसे मेरे से हो पाया मैंने छोटी मोटी रंगोली बनाई, और फ्लावर्स भी ना बहुत कम रह गए थे, जिससे ना मैं उसको अच्छे से फिल नहीं कर पाई, बहुत पतली सी लेयर मेरी रंगोली की बनी। और जो जिसमें मैं आटा वगैरह लगाती हूँ ना, वो वाली बोल पड़ी थी, उसके अंदर मैंने पानी फिल करके थोड़े से फ्लावर्स वगैरह डाल दिए थे, और दो ही कलर्स के पैकेट थे मेरे पास, तो उससे मैंने जैसे मेरे से रंगोली बन पाई ना वो मैंने बना दी थी। रंगोली मैंने मनीष के मामा के आने से पहले बना दी थी। उसके बाद जब वो बैठे हुए थे ना, उसके बाद से मेरी एकदम तबीयत थोड़ी हल्की फुल्की ख़राब होने लगी। उनके बैठे बैठे ही मैंने मेडिसिन ले ली थी। जैसे जैसे टाइम बढ़ा ना, फिर तबीयत बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब सी होने लग गई, फिर बहुत वॉमिटिंग वगैरह हुई। तो रात को जा कर के जब Diwali ओवर हो गई ना, तब जा कर के मैं रिलैक्स हुई। और मतलब Diwali में मैं बाहर निकल कर के भी नहीं देखा मैंने कि Diwali की रौनक क्या थी इस बार। नेक्स्ट डे मॉर्निंग में ही मैं उठी।
और उसके बाद फिर रात का जो बेड था वो मैंने ठीक करा क्योंकि ठंड आ गई है एकदम से। Diwali से ना एक दो दिन पहले बहुत बारिश हुई तो उसकी वजह से वेदर एकदम से चेंज हुआ। <clears throat> इससे पहले कुछ दिन पहले बारिश आई थी, उससे थोड़ी सी ठंड हुई थी और उसके बाद अभी जो ठंड आई है ना, मतलब बारिश आई है उसकी वजह से थोड़ी ठंड और बढ़ गई है। तो फिर मैंने ब्लैंकेट निकाल लिया था। और अभी ना हाफ स्लीव्स का बिल्कुल भी वेदर नहीं है, इनफैक्ट फुल स्लीव्स में भी हल्की फुल्की ठंड लग रही है। जो हल्की फुल्की हुड्स वगैरह होती हैं या फिर जो हल्की फुल्की जैकेट्स वगैरह होती हैं ना, उसका वेदर आ चुका है, तो वो मेरे को निकालनी थी। बट वही था कि मैं ऑर्गेनाइज़र्स के लिए रुकी हुई थी कि मैं बार बार बेड खोलूँ, फिर सामान इधर से उधर फैलाऊँ, बार बार मतलब फोल्डिंग का अनवांटेडली काम फैल जाता, तो इसलिए मैंने अभी निकाली नहीं थी। तो मैं काम चला रही थी क्योंकि एक आधे दिन में वो आने ही वाली थी। फेस्टिवल्स के वजह से ही थोड़ा सा I think delivery जो थी वो लेट हुई थी, नहीं तो हो जाती। और ये बेडशीट जो है ये बहुत ओवर साइज़ की है, जो कि बिछाने में मेरे को बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो मेरे पास ये ब्रश रखा हुआ था, इससे बहुत अच्छे से सारा बेड जो होता है वो क्लीन हो जाता है। इनफैक्ट जो बेड पे हेयर फॉल वगैरह होता है ना, जो हेयर्स वगैरह गिरे होते हैं वो भी इसके अंदर अच्छे से रोल हो जाते हैं और आप बाद में इसको हम हैंड से क्लीन कर सकते हैं। तो मैंने ब्रश से आज बिस्तर को क्लीन कर दिया था। ये पिलोज़ वगैरह भी बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो उसके बाद फिर मैंने बेड वगैरह क्लीन करके सेट वेट कर दिया था। और बेड क्लीन होता है ना तो बेडरूम काफ़ी ज़्यादा मतलब, मतलब सेट सेट सा लगता है, बिल्कुल भी फैला हुआ सा नहीं लगता। बेड बना दो ना साथ के साथ तो ऑलमोस्ट सारा मतलब सामान को सेट कर दो, जैसे बेड फैला रहता है और रात का छोटा मोटा जो हमारी चीज़ें होती हैं आसपास की, जैसे वाटर बॉटल हम रख के सोते हैं या कुछ भी चीज़ें जो हम रख के सोते हैं ना, सिर्फ उनको ऑर्गेनाइज़ कर दो ना, आधा घर तो वैसे ही क्लीन हो जाता है। फ्लोर क्लीन इतना हो या ना हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन चीज़ें ऑर्गेनाइज़ होना बहुत ज़रूरी होता है। जहाँ से जो चीज़ उठाई है उसको उसके प्लेस पे पहुँचा दो, जो हमारा घर होता है वो सेट हो जाता है। झाड़ू भी लगा दो उसके बाद क्लीन दिखता है। हाँ, थोड़ा सा मॉपिंग वगैरह करने से फ्लोर पे शाइन आती है, बट स्टिल जो भी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है ना आफ्टर बिफोर का, वो चीज़ों के ऑर्गेनाइज़ होने से ही होता है। चीज़ों को अच्छे से उसकी जगह पे रखो और उसको किस तरह से हम ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं ना, ये भी बहुत मैटर करता है। अगर हमने किसी चर, किसी चीज़ में ठूस ठूस के रख दी हैं चीज़ों को तो वो भी बहुत थोड़ा सा मतलब ख़राब लुक देता है उसको अच्छे। इसीलिए मैंने अभी ऑर्गेनाइज़र्स वगैरह मंगाए हैं ताकि मैं चीज़ों को अच्छे से फ़ोल्ड करके रखूँ। और समटाइम्स हम बेड भी खोलते हैं ना, कोई भी हमारे घर पे आया तो देखने वाले को भी लगता है कि यार मतलब कितने अच्छे से चीज़ों को अरेंज करके रखा हुआ है। तो चीज़ों को थोड़ा अच्छे से ऑर्गेनाइज़ वगैरह करके रखना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारा टाइम भी सेव हो सके। जगह पे चीज़ें पड़ी होंगी तो वो हमको टाइम पे मिल भी जाएंगी। और बाहर का वेदर देखो बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना कि बिल्कुल ठंड आ गई है, तो वैसा ही हो रहा था, बिल्कुल भी धूप थी नहीं यहाँ पे। और रंगोली का जो मैंने यहाँ पे मतलब कलर वगैरह हाथ से उठाया था, क्लॉथ से मैंने क्लीन कर ली थी सारी, तो उसके ना अभी भी फ्लोर पे पैचेस जो थे वो रेड रेड से हो गए थे कलर की वजह से। और उसके बाद फिर मैंने सारी झाड़ू वगैरह लगा ली थी मंदिर के पास से, मैंने उसी क्लॉथ से आगे बढ़ा दिया था क्योंकि पूजा हो चुकी थी। और उसके बाद फिर मैंने पोछा वगैरह लगा दिया था। वाइपर से आज मैं लगा रही थी क्योंकि वो गोल वाला जो मॉप होता है ना उससे उतने अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता, उससे भी मैं करती हूँ बट थोड़ा सा मेरे को था कि अभी कलर वगैरह था ना और मंदिर की साइड से भी थोड़ा जैसे फ्लावर वगैरह एक आधा कहीं ना कहीं छूट जाता है, तो ये वाइपर से ना हम आगे की साइड ले आते हैं। सारा जो भी कूड़ा छोटा मोटा अगर बच भी जाता है ना झाड़ू में वो आगे की साइड आ जाता है और बाद में उसको हम हाथ से क्लीन कर सकते हैं। तो वाइपर भी मैं इसी तरह से लगा रही थी कि उसको आगे से ना पीछे की साइड लेकर के आ रही थी ताकि जो भी थोड़ा बहुत फ्लोर पे चीज़ें रह जाती हैं ना, जैसे हम बिना स्लीपर्स के तो मैं वैसे चलती नहीं हूँ, मेरे को हैबिट नहीं है, बट स्टिल अगर कोई भी चलता है ना तो वो पैरों पे लगे ना, तो आगे की साइड बढ़ा रही थी जैसे कि कोई भी चीज़ होएगी तो वो इधर आ जाएगी और बाद में मैं उसको हाथ से उठा सकूँ। और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने आ, मेरा जो क्लीनिंग का काम जो था वो वाइंड अप होने वाला था। बेटू की ये वाली टेबल मैंने अभी क्लीन नहीं करी थी क्योंकि ये वैसे भी खाने के बाद बहुत बार दिन में क्लीन होती रहती है। और अभी यहाँ पे ना थोड़ा सामान वगैरह रखा हुआ था तो मेरे को इसको भी अरेंज करके रखना था। ये Diwali गिफ्ट्स वगैरह थे कुछ, बाकी तो मैंने ऑलमोस्ट रख दिए थे, तो ये दो तीन जो थे वो एंड के रह गए थे। और इसमें ना मतलब कुछ वैसी यूज़ वाली चीज़ें थी, कुछ ऐसे खाने पीने वाली चीज़ें थी नहीं, तो इसलिए यहाँ पे रखे रह गए थे। और उसके बाद ये हो गया था नेक्स्ट डे। नेक्स्ट डे थोड़ी अच्छी सी धूप आई हुई थी, मतलब खिली खिली सी धूप आई हुई थी। और फाइनली मेरा वेट जो था वो ओवर हो गया था। जिस चीज़ का मैं वेट कर रही थी तो वो चीज़ मेरे को मिल गई थी, मतलब थोड़ी सी एक दिन पहले डिलीवरी हो गई थी। और यहाँ पे वो जो ऑर्गेनाइज़र मैंने मंगवाए थे वो आ चुके थे। ठंड लग रही थी इसलिए मैंने अपनी स्टॉल पहले ही निकाल ली थी, जब थोड़ी सी पहले बारिश आई थी ना फर्स्ट टाइम तो तभी निकाली थी, तो ये बाहर ही रखी हुई थी और हाथों में ना काफ़ी ठंड लग रही थी। बेटू को भी मैंने यहाँ पे विंटर वाले क्लॉथ्स पहनाए हुए हैं क्योंकि वो तो मैंने उसके निकाल लिए थे उसी दिन। और अभी मेरे को ठंड लग रही थी इसलिए मैंने स्टॉल ले ली थी। और फाइनली आज मेरे ऑर्गेनाइज़र आ गए थे तो मैं अपना विंटर स्टफ़ जो था वो चेंज कर लूँगी। मनीष भी बाइक वगैरह से आसपास कहीं जाते हैं ना तो उनको भी ठंड लगती है, तो अभी मेरे को ये निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, इसलिए मैं बहुत बेसब्री से वेट कर रही थी कि जल्दी आ जाते तो मेरा मतलब डबल मेहनत नहीं लगती ना, अभी मैं निकालूँ फिर चेंज करूँ, फिर मेरे को फोल्ड करके तो बैग में डालने ही पड़ेंगे, तो बेटर होगा मैं एक साथ इसी में डाल लूँगी। और इस तरह की क्वालिटी थी, क्वालिटी ओके ओके सी लगी मेरे को, बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं थी और मतलब ठीक ठाक थी। आगे से कुछ इस तरह से ट्रांसपेरेंट शीट थी। साइज़ ना बहुत ज़्यादा स्मॉल थे, जो कि मैंने मतलब देखने से लग रहे थे कि काफ़ी बड़े बड़े साइजेस हैं, बट साइज़ बहुत छोटे छोटे से मेरे को लगे। देखो दूर से I think आपको थोड़ा आइडिया हो रहा होगा, बिल्कुल छोटे छोटे से, जैसे जैसे हमारे कॉस्मेटिक वगैरह रखने वाला होता है ना, उससे थोड़ा ही बड़ा था। अगर हम इसमें कॉस्मेटिक रखने रखें ना तो I think ये भर जाएगा, इतना छोटा, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था, बिल्कुल छोटा सा ही था। एक साड़ी टाइप ही इसमें एक आ सकेगी, एक एक वाली मतलब लेयर में। और उसके बाद यहाँ पे जो भी हमारे ड्रेसेस वगैरह थे, बेटू की ड्रेस थी उसने गंदी कर दी थी, पेंटिंग करने लग गई वो उस दिन, जिस दिन Diwali थी तो उसकी ड्रेस वगैरह मेरे को पहले वॉश करनी थी। बेटू के ही ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं क्योंकि वो दिन में दो दो बार भी कई बार निकाल देती है, बाहर बैठ करके खेलती है तो वो डस्टी वगैरह हो जाते हैं, तो उसके कपड़े थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं अभी वॉश करने के लिए। तो मैंने मशीन भी मॉर्निंग में ही लगा दी थी। और उसके बाद यहाँ पे मेरे कपड़े वगैरह भी सूख गए थे, धूप बिल्कुल लाइट सी आई हुई थी।
मतलब पता चल रहा था कि ठंडी की धूप है ये। तो हल्की हल्की धूप थी और आती भी बहुत कम देर के लिए, तो मैंने फटाफट मॉर्निंग में ही लगा दिए थे। और जो भी हल्के फुल्के बेटू के कपड़े बाहर रह गए थे वो भी मेरे को पैक करके वापस अंदर रखने थे, जैसे ये वाली ड्रेसेस की रह गई थी और ये वाली इसने Diwali पे पहन ली थी और अब ये पहनेगी नहीं क्योंकि अब तो विंटर्स बढ़ेंगी। तो ये सब मेरे को पैक करके रखना था। और बस आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो उसको like share and subscribe ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। Till then take care friends, bye bye and बताना ज़रूर आप सबकी Diwali कैसी रही।